नमस्कार। प्रेयांसः शिक्षार्थिनः दर्शकाश्च, अहं पुनीत त्रिपाठी, वरिष्ठ कार्यकारी अधिकारी, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थानतः। माध्यमिक स्तर हेतवे संस्कृत विषयकेऽस्मिन् कार्यक्रमे यस्य शीर्षकः अस्ति शल्यचिकित्साजनकः सुश्रुतः, भवतां हार्दं स्वागतम् अभिनंदनं च व्याहरामि। आइए आगे हम जानते हैं, हमने द्वितीय अंश को जो हमने पढ़ा था उसको हम जानते हैं कि जिन उपकरणों के द्वारा घावों पर निशान लगाया जाता है उन स्थानों को काट दिया जाता है और उन स्थानों को फिर क्रियाओं के बाद, यानी जब हम शल्य क्रिया कंप्लीट कर लेते हैं तब उनको उस स्थान को पुनः सिल दिया जाता है। उन्हें ही शस्त्र कहते हैं। यानी ये सारी प्रक्रियाएं जिनके माध्यम से हुई हैं, जिन उपकरणों के द्वारा घाव पर निशान लगाया गया, उसको उसको काटा गया, फिर वहां पर शल्य क्रिया की गई और उसके बाद जो यंत्र उसको सिल, पुनः सिलने के लिए जिसका प्रयोग किया गया वो सभी शस्त्र थे। सुश्रुत ने 20 प्रकार के शस्त्रों का वर्णन किया है। शस्त्र प्रणिधान में चिकित्सा के उपयोगी शस्त्रों का उपयोग विधि, उनको पकड़ने की विधि, उनके विषय में उपदेश और नियम, शस्त्र के लिए वर्जनीय दोष इत्यादियों का विस्तृत वर्णन दिया गया है। यानी जो शस्त्र प्रणिधान है, हमने चार प्रकार के विधान बताए थे, उसी में से पहला है शस्त्र प्रणिधान, जिसके अंदर चिकित्सा के लिए उपयोग होने वाले शस्त्रों का नाम, उनकी विधियां, उनको पकड़ने की विधि, उनके उपदेश और उनके नियम कि उन, उनके लिए क्या-क्या आवश्यक चीज़ें हैं और उसके लिए वर्जनीय जो दोष हैं इत्यादियों का विस्तृत वर्णन भी हमें वहां पर मिलता है। दूसरा है क्षार प्रणिधान। क्षार के द्वारा चिकित्सा विधि का वर्णन मिलता है। क्षार कई जगहों पर इसको हम नमक भी कह देते हैं, जिसके द्वारा चिकित्सा विधि का वर्णन प्राप्त होता है। अन्य है अग्नि प्रणिधान। अग्नि के द्वारा चिकित्सा विधि का वर्णन प्राप्त होता है। जैसे हम सिकाई इत्यादि काम लेते हैं तो वह अग्नि प्रणिधान कहलाता है। जैसे आज के आज के समय में आप लेजर टेक्निक के माध्यम से आप देखते हैं कि कई तरह के रोगों को उसका निदान किया जाता है रोगों का, तो वो अग्नि प्रणिधान के अंतर्गत आता है। सुश्रुत की इतनी बड़ी प्रतिष्ठा का कारण एक ही एग्जाम्पल हुई, जो कि हुई कि कटी हुई नासिका का पुनः प्रतिस्थापन, यानी कटी हुई नाक को उन्होंने फिर से जोड़ा और उसमें उनकी जो वो निपुणता थी, इसी के कारण सुश्रुत आज भी हम सभी लोगों के बीच में प्रसिद्ध हैं। यह विधि सुनम्य शल्य चिकित्सा के नाम से वर्णित है, जो कि प्लास्टिक सर्जरी के नाम से विख्यात है। रोगियों के हित के लिए आज भी सरकार के द्वारा और परोपकार करने वाले लोगों के द्वारा आरोग्यशाला, जिसको हम चिकित्सालय कहते हैं, उनकी स्थापना की जाती है। आरोग्यशाला किस प्रकार की हो, उसके स्थापना से पुण्य लाभ किस प्रकार से प्राप्त होता है, या किसी व्यक्ति को आरोग्य प्रदान करना किस प्रकार से पुण्य कर्म कहलाता है, इन सभी प्रश्नों का उत्तर देते हुए तीन श्लोकों में सुश्रुत ने कहा है, आरोग्यम शालाम यह कुर्यात् महावैद्य पुरस्कृताम सर्वोपकरणोपेताम तस्य पुण्यफलम शृणु। धर्मार्थ काम मोक्षाणाम आरोग्यम साधनम यतः तस्मादारोग्यदानेन तद्दत्तम स्याच्चतुष्टयम्। अथैकमात्र विद्वांस स्वस्थीकृत्य प्रयत्नतः प्राप्नोति सुमहत् पुण्यम अनंतम क्षयवर्जितम। अर्थात जहां रोगियों को आरोग्य दिया जाता है वह आरोग्यशाला अर्थात चिकित्सालय कहलाता है। अब प्रश्न उठता है कि आरोग्यशाला कैसी होनी चाहिए, तो कहा गया है कि आरोग्यशाला में महावैद्य पुरस्कृत कुशल चिकित्सकों से पूर्ण होनी चाहिए। यानी वह जो चिकित्सालय है वहां पर महावैद्य से जो पुरस्कृत हैं ऐसे चिकित्सकों की वहां पर नियुक्ति होनी चाहिए। सभी उपकरणों से संपन्न शल्य कर्म आदियों में प्रयुक्त होने वाले उपकरणों से सुसज्जित होना चाहिए। यानी हॉस्पिटल सभी उपकरणों से लैस होना चाहिए। अगर किसी एक छोटे से कमरे को हम ले जा करके कह दें कि यह हॉस्पिटल है, तो देखने वाला कैसे कहेगा कि वह हॉस्पिटल है? वहां पर रखे उपकरणों के माध्यम से ही बताया सकता है ना वह व्यक्ति देखने वाला कि यह हॉस्पिटल है।
वहाँ बेड होगा, वहाँ ऑक्सीजन होगा, वहाँ हार्ट मीटर होगा, वहाँ अलग-अलग तरह के उपकरण होंगे, वहाँ दवाइयाँ होंगी, हर एक तरह की चीजें होंगी, तब जाकर के एक देखने वाला व्यक्ति बताएगा कि यह क्या है, तो यह एक चिकित्सालय है। अगर वहाँ उपकरण ही नहीं होंगे, ऑपरेशन के लिए वहाँ जो शस्त्र हैं, यंत्र हैं, वो नहीं होंगे, तो कैसे पता चलेगा कि यह हॉस्पिटल है? तो कैसा होना चाहिए? चिकित्सकों से वहाँ पर नियुक्तियों को परिपूर्ण किया जाए और अलग-अलग प्रकार के जो भी उपकरण प्रयुक्त होते हैं चिकित्सा विधि में, वे सभी वहाँ पर उपस्थित होने चाहिए। अगले में कहते हैं कि चतुष्टयम, इस पद से चार पुरुषार्थों का बोध होता है। वे चार पुरुषार्थ होते हैं धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। और आरोग्य प्रदान करना पुरुषार्थ चतुष्टय का साधन होता है। यदि व्यक्ति रुग्ण है, रोगी है, मरीज है, तो वह धर्म का आचरण करने में, अर्थ को कमाने में, उसका संचयन करने में, काम के सेवन में और मोक्ष को साधने में हमेशा असमर्थ ही रहेगा। क्योंकि जो भी हम लक्ष्य प्राप्त करते हैं वो अपने अपने कर्मों के माध्यम से और कर्म हमारे हमारे शरीर के माध्यम से संपादित किए जाते हैं। इसलिए कहा गया है शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, अर्थात यह जो हमारा शरीर है यह धर्म के साधन का सबसे पहला माध्यम है। रोगी शरीर के द्वारा कोई भी कार्य संपादन करने में असमर्थता सिद्ध होती है, अतः आरोग्य प्रदान करना पुरुषार्थ चतुष्टय की सिद्धि ही कहलाती है। यदि कोई एक चिकित्सक किसी व्यक्ति को रोग मुक्त करता है और वह व्यक्ति चारों पुरुषार्थों को प्राप्त करता है, तो वह सभी पुण्य एक चिकित्सक को भी प्राप्त होते हैं। यदि कोई चिकित्सक किसी एक मनुष्य को प्रयत्न पूर्वक स्वस्थ कर देता है, उसे स्वास्थ्य का दान देता है, तो वह बहुत बड़ा पुण्य प्राप्त करता है। उस पुण्य की सीमा नहीं है और वह जो पुण्य है उस पुण्य का कभी भी नाश नहीं हो सकता है। आज के लिए इस कार्यक्रम में इतना ही। प्रिय शिक्षार्थियों एवं दर्शकों, आप सभी लोग जुड़े रहें NIOS के लाइव कक्षाओं के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।